Good morning students. आज हम करेंगे वसंत भाग एक के पाठ 11 jo dekhkar bhi nahi dekhte के शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर। तो हम शब्दार्थ करते हैं। नंबर वन, अचरज। अचरज मीन आश्चर्य। नंबर टू, आदि। आदि मीन्स अभ्यस्त। नंबर थ्री, रोचक। रोचक मीन्स रुचि बढ़ाने वाला। नंबर फोर, खुशनसीब। खुशनसीब मीन्स भाग्यवान। नंबर फाइव, समा। समा मीन्स वातावरण। नंबर सिक्स, मुग्ध। मुग्ध मीन्स मोहित। नंबर सेवन, कदर। कदर मीन्स इज्जत करना। नंबर एट, नियामत। नियामत मीन्स ईश्वर की देन। नंबर नाइन, स्पर्श। स्पर्श मीन्स छूना। नंबर टेन, आस। आस मीन्स आशा। ये थे हमारे शब्दार्थ। अब हम करेंगे इस पाठ के प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, जिन लोगों के पास आंखें हैं वे सचमुच बहुत कम देखते हैं। हेलेन केलर को ऐसा क्यों लगता था? उत्तर, हेलेन केलर को ऐसा इसलिए लगता है क्योंकि जब प्रकृति की वस्तुओं को छूने से इतना आनंद मिलता है तो देखकर तो मन मुग्ध हो जाना चाहिए, परंतु दुनिया के सुंदर रंग लोगों की संवेदना भावनाओं को छू नहीं पाते। प्रश्न दो, प्रकृति का जादू किसे कहा गया है? उत्तर, ऋतुओं का परिवर्तन, वसंत में फूलों का खिलना, कलियों की पंखुड़ियों की मखमली सतह और घुमावदार बनावट, बागों में पेड़ों पर गाते पक्षी, कल कल करते हुए झरने, कालीन के समान घास के मैदान आदि प्रकृति के जादू हैं।
प्रश्न तीन, कुछ खास तो नहीं? हेलेन की मित्र ने यह जवाब किस मौके पर दिया और यह सुनकर हेलेन को आश्चर्य क्यों नहीं हुआ? उत्तर, कुछ खास तो नहीं। यह जवाब उसकी मित्र ने तब दिया जब वह जंगल की सैर करके लौटी थी। हेलेन को आश्चर्य इसलिए नहीं हुआ क्योंकि वह इन उत्तरों की आदी हो चुकी थी। हर कोई उन्हें इसी तरह का उत्तर देता था। वह सोचती थी कि आँखें होने के बाद लोग प्राकृतिक दृश्यों को देखकर मुग्ध क्यों नहीं होते? प्रश्न चार, हेलेन केलर प्रकृति की किन चीजों को छूकर और सुनकर पहचान लेती थी? पाठ के आधार पर इसका उत्तर लिखो। उत्तर, हेलेन केलर भोजपत्र की चिकनी छाल, चीड़ की खुरदरी छाल, कलियों में फूलों की पंखुड़ियों की बनावट को छूकर तथा चिड़िया के गीतों और झरने की आवाज को सुनकर पहचान लेती थी। प्रश्न पांच, जबकि इस नियामत से जिंदगी को खुशियों के इंद्रधनुषी रंगों से हरा भरा किया जा सकता है, तुम्हारी नजर में इसका क्या अर्थ हो सकता है? उत्तर, इसका अर्थ है कि सुंदर वस्तुओं को देखकर आनंद उठाया जा सकता है और अपने दुखों को भुलाया जा सकता है। प्रकृति को छूकर महसूस करने से उसका आनंद बढ़ जाता है। तो students, ये थे हमारे पाठ 11 jo dekhkar bhi nahi dekhte के शब्दार्थ और प्रश्न उत्तर। आप इसे एक बार फिर से रिवाइज कीजिएगा। Thank you.